हम लोगों का महागठबंधन है, जनता दल यू, राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस पार्टी का। हम लोगों ने महागठबंधन बनाया तो जब महागठबंधन में सबसे पहला निर्णय यह लेना था कि कौन पार्टी कितने सीटों पर लड़ेगी, बिना किसी झंझट पटपट के हम लोगों ने बारह अगस्त को ऐलान कर दिया तीनों पार्टी के सीट की संख्या सौ सौ चालीस। इसके बाद हम लोगों ने तीस अगस्त को पटना के गांधी मैदान में स्वाभिमान रैली आयोजित करने का निर्णय लिया। जिस प्रकार से पूरे Bihar से लोग पटना के गांधी मैदान की तरफ उमड़ पड़े, गांधी मैदान छोटा पड़ गया, पूरे पटना को Bihar के लोगों ने पाट दिया और उसी समय यह पता चल गया था कि लोगों का झुकाव किस ओर है। अब दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन है। अब जब चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया तो हम लोगों ने इस बात का भी ऐलान कर दिया कि कौन पार्टी हमारे महागठबंधन की किस सीट पर चुनाव लड़ेगी। और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व का भी एक गठबंधन है, वहां पर आपस में जिस प्रकार का वातावरण बना है, लोग नाखुशी प्रकट कर रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ बोल रहे हैं। ये दौर आपने देखा पिछले पंद्रह बीस दिनों में अनेकों बार आया। कितनी सीटों पर कौन लड़ेगा इसका फैसला करने में ही उनको इतना समय बीत गया, और इसके बाद कौन किस सीट पर लड़ेगा इसका फैसला करने में भी भारी फजीहत का सामना करना पड़ा और अभी तक वो संकट सुलझा नहीं उनका। आपस में तो एकता है नहीं, तो चट्टानी एकता वाले महागठबंधन का मुकाबला वो क्या खा करके करेंगे, मैं उनसे पूछना चाहता हूं। सिर्फ प्रचार, हवाबाजी, उससे क्या काम चलता है? अरे देश की जनता झांसे में एक बार आ गई, Bihar के लोग भी उसके शिकार हो गए। जगह जगह घूम करके भारतीय जनता पार्टी की ओर से प्रधानमंत्री के उम्मीदवार, अब जो देश के आदरणीय प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने भाषण दिया, काला धन लाएंगे, हर गरीब को मुफ्त में पंद्रह से बीस लाख रुपया यूं ही मिल जाएंगे। अब लोग इंतजार कर रहे हैं। हम तो नवंबर से घूम घूम करके जो वो बोले थे उसका टेप सुनवा दिया पूरे Bihar में घूम घूम के, और तो और दिल्ली में जंतर मंतर पर जा करके भी हम टेप सुना दिए। खुद बोले, यहां तक कहा था उस समय उनके भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने, जो अब देश के माननीय गृह मंत्री, सौ दिन में ले आए। कहां गया काला धन? एक वायदे पूरा नहीं किए। विशेष सहायता के नाम पर जो पैकेज का ऐलान किए हैं एक लाख पच्चीस हजार करोड़ रुपए का, हमने उसके बारे में प्रमाण के साथ बता दिया कि एक लाख पच्चीस हजार करोड़ रुपए में से एक लाख आठ हजार करोड़ रुपए की योजनाएं पुरानी है, सत्तासी प्रतिशत योजनाएं पुरानी है, दस हजार करोड़ की योजनाओं का कोई अता पता नहीं है। ये पूरा का पूरा पैकेज का ऐलान एक धोखा है।